आज मैं फिर से आयू संबंधी विभियाय प्रशन को डिसकस करने वाला हूँ, चलिए शुरू करते हैं, सबसे पहले प्रशन को पढ़के अच्छा से समझ लेना है, पहला नमर प्रशन है, तीन ब्यक्तियों की आउसत आयू 33 वर्स है, अगर उनकी आयू 2 अनुपात, 3 अनु और तीनो ब्यक्तियों का आयू का अनुपात दिया हुआ है, अगर तीनो ब्यक्तियों का आयू का टोटल योग मालूम हो जाएगा, तो बहुत ही असान तरीके से प्रशन सॉल्व हो जाएगा, समझने का प्रयास किजिएगा, और तो आप टोटल योग निकाल सकते हैं, मैं shortcut में बताऊंगा लेकिन एक बार concept को समझना है, समझने का प्रयास किजिएगा तो सबसे पहले आपको समझना है कि आउसत बराबर क्या होता है, मैं shortcut में लिखूंगा, आउसत बराबर संख्याओं का योग मैं सिर्फ योग लिख रहा हूँ समझने का प्रयास किजिएगा संखियाओं का योग बटे टोटल संखिया तो मैं यहाँ पर संखिया सिर्फ लिख रहा हूँ अब क्या करेंगे यहां पर बटे में कुछ नहीं तो एक है इसको गुना करेंगे तो क्या होगा योग हो जाएगा और इसको गुना कर देंगे तो क्या हो जाएगा आउसत गुने संख्या अब यहां पर आपको समझना है जैसे तीन ब्यक्तियों का आउसत आयू दिया हुआ ह तो आउसत को संख्या से गुना कर देंगे, तीन ब्यक्ति है, तो तीन से गुना कर देंगे, तो तीन ब्यक्तियों का आयू का टोटल योग मालूम हो जाएगा, बिल्कुल असान है, समझ में आगिया होगा, अब मैं सोटकट में बताऊँगा, तो सबसे पहले, तीनों ब्यक् चुका है अब समझने का प्रयास किजिएगा सबसे बड़े की आयू ग्याद करना है तो टोटल योग को पहले लिख लेना है और बटे में अनुपात में जितना भी संखिया है उसको जोड़के बटा में लिखना है तो कितना है दो तीन चार याने की चार तीन साथ और दो रखेंगे और जिसका निकालना है अब समझने का प्रयास किजिएगा सबसे बड़े की आयू निकालना है तो अनुपात में जो सबसे बड़ी संखिया है वही सबसे बड़े की आयू होगा तो सबसे बड़ी संखिया चार है तो यहाँ पर चार से गुना कर देंगे अगर 1929 और इसको गुना कर देंगे 1444 तो देखिए 44 वर्स जानि कि सबसे बड़े की आयू कितना है 44 वर्स है बिल्कुल समन्ज में आ गिया होगा अब चलते हैं अगला प企झड़ सबसे पहले प्रशन को अच्छा से समझना है और मैं एही हूंगा अगर कहीं पर समझने में प्रोब्लम हो रहा है तो कमेंट में लेकर बटाजेगा मैं फिर से समझाने का प्रयास करूंगा मा और बेटे के उम्र का अनुपात 7 अनुपात 3 है यदि इनके उम्र का योग 60 साल है तो उनके उम्रों के बीच कितना अंतर है तो अब यहाँ पर अंतर ग्याद करना है तो दोनों का उम्रन निकलना पड़ेगा और यहाँ पर योग दिया हुआ है तो सबसे पहले मा का निकलेंगे समझने का प्रयास किजिएगा बहुत ही असान है तो मा का उम्रन कैसे निकलेंगे total योग दिया हुआ है, तो total योग पहले लिखना है और बटे में, अनुपात में जो भी संक्षिया दिया हुआ है, उसको जोड के यहाँ पर बटा में रखना है, तो 7, 3, 10 हो जाएगा, और जिसका निकलना है, यानि कि अनुपात में मा का कितना है, तो मा का साथ है और बेटे का तीन है तो अनुपात में जो मा का है उससे यहाँ पर बुना कर देंगे तो अनुपात में मा का कितना है साथ है सॉल्फ करेंगे तो मा का एज निकल जाएगा तो देख लिजे यहाँ पर यह जीरो जीरो कर जाएगा साथ छक 42 मा का आगिया 42 और बेटे का निकाल लेते हैं तो यहां पर मैं shortcut में लिख रहा हूँ बेटे का निकालेंगे तो इसके लिए भी आपको क्या करना है total योग बटे अनुपात में जो संखिया है उसको जोड़के यहां पर बटा में रखना है तो दस हो जाएगा और बेटे का निकालना है तो अनुपात में बेटा का कितना है तीन है तो यहां पर तीन रखेंगे यह कट गया है और चोतिया 18 यानि की बेटे का उम्रह 18 है अंतर पूछ रहा है तो घटा दिजे अंतर यहीं पर कर लेते हैं एक दहें 10 यानि की 12 में से 8 तो हो जाएगा 4 और यहां पर बच गया है 3 में से 1 तो 2 यानि की 24 साल का अंतर है देख लिजे कहां पर है खा अप्शन सही है क्या बोल रहा है इस्तरी तथा लड़की की उम्रह का अनुपात 4 अनुपात 5 है तथा उनके उम्रों का योग 81 साल है 9 साल के बाद उनकी उम्रह का अनुपात क्या होगा समझने का प्रयास कीजिएगा सबसे पहले दोनों का एज निकालेंगे उम्र निकालेंगे इस्तिरी तथा लड़की का तो total योग दिया हुआ है कितना है? सबसे पहले इस्तिरी मैं shortcut में लिख रहा हूँ तो इहां पर इस्तिरी का निकाल रहा है तो कितना हो जाएगा? टोटल योग दिया हुआ है 81 और अनुपात में कितना है 4 और 5 है तो जोड़के यहाँ पर रखेंगे तो 9 हो जाएगा और किसका निकाल है इस तरी का तो अनुपात में इस तरी का कितना है 4 है तो यहाँ पर 4 रखेंगे तो इस तरी का एज निकल जाएगा तो देख लिजे 9, 9, 81 और 9, 36 इस तरीका कितना आ गया 36 आ गया अब निकालते हैं लड़की का समझने का प्रयास किजिएगा बहुती असान है तो टोटल योग 81 है और अनुपात में जो भी संखिया उसको जोडने पर 9 आ रहा है तो इहां पर 9 रखेंगे और इस बार लड़क का निकाल रहा है तो अनुपात में लड़की का कितना है पांच है तो पांच से गुना कर देंगे लड़की का उम्रह निकल जाएगा 9, 81, 9, 45 यानि की लड़की का 45 है तो अब इहां पर बोल रहा है 9 साल के बाद अब क्या करेंगे इसमें 9 जोड देंगे इहां पर 9 जोड तो यहाँ पर देख लिए 36 और 9 को जोड़ेंगे तो 9-6 पंद्र यानि कि 45 आ जाएगा और लड़की का कितना है अब यहाँ पर धियान देना है तो किसका किसका बोला है 9 साल के बाद उनकी उम्र का अनुपात तो सबसे पहले इस तरी का रखेंगे इसके बाद नीचे में तो यहाँ पर रख देंगे 54 यह अनुपात आ रहा है तो 9 से कट जाएगा 9,45 और 9,64 तो देख लिजे इसको आप अनुपात में कैसे लिखेंगे 5,अनुपात 6 तो 9 साल के बाद अनुपात किया हो जागा यानि कि 5,अनुपात 6 देख लिजे कहां पर है तो 5,अनुपात 6 गा ओफसन से यह बहुत ही असान है अगर एक पर अच्छा से प्रैक्टिस करेंगे समझेंगे तो बहुत ही असान तरीके से सोल्व हो जागा अगला प्रसन चार नमर सबसे पहले प्रसन को अच्छा से समझना है अरून भूसन से उतना ही छोटा है जितना ओवा अनिल से समझने का प्रयास किजेगा तो प्रसन किस तरीके से है यह सबसे पहले समझना है अरून भूसन से बोल रहा है अरून भूसन से उतना ही छोटा है जितना ओवा अनिल से बड़ा है और ये दोनों का आयू का योग दिया हुआ है कितना है अंठावन वर समझने का प्रयास यदि भूसन और अनिल की आयू का योग 58 वर्स है तो अरुन की आयू होगी अरुन का आयू निकलना है ये दोनों का आयू का योग दिया हुआ है अगर ये दोनों का आयू का योग दिया हुआ रहेगा और इसका ग्यात करने के लिए कहा जाएगा तो बहुत ही असान है इसमे कलम और कोपी यूज करने का जरूत नहीं पड़ेगा लेकिन प्रस्ना इसी तरीके से होना चाहिए तो ये दोनों का आयू का योग कितना है यानि कि भूशन और अनील का आयू का योग कितना है अंठावन वर्स है और इसका निकालना है तो आपको सिर्फ क्या करना है इसको दो से डिभाइट कर देना है देखिए कितना असान है इसमें कलम और कोपी यूज करने का जरूत नहीं पड़ता लेकिन मैं समझाने के चलते यूज कर रहा हूँ तो दो से डिभाइट करेंगे दो दुना चार यहां पर एक बच गया तो अठारा दो नवा अठारा यानी कि अरून का आयू कितना है उन्तिस वर्स है इसी तरह का प्रस्ण होना चाहिए बिना कलम को पी यूज किये बन जाएगा देख लिजे कहां अप्सन में रहेगा कि ग्यात नहीं किया जा सकता है तो इसी प्रस्ण में अगर अनिल का पूछेगा तो आपको क्या करना है यह दोनों का आयू का जो योग दिया हुआ है उसको सिर्फ दो से डिभाइट कर देना है बिनकुल समझ में आ गया होगा आप चलते हैं अगला प राकेस की उम्रों का योग 48 साल हो तो राकेस की आयू होगी तो यहां पर वही क्या क्या करना है एक बार मैं समझा देता हूँ राकेस है उसके बाद राजेस है और उसके बाद मुकेस है तो इसमें क्या बोला है राकेस राजेस से उतना ही चोटा है जितना वह मुकेस से योग को दो से डिभाइट कर देना है तो इसका आयू निकल जाएगा दो दुना चार और दो चोके आठ याने की चोवीश साल देख लिजे कहां पर है गाव ओप्सन सही है अगर इसका निकालने के लिए बोलेगा इसका ग्यात नहीं किया जा सकता है तो इस तरह का ओप्सन मे रहेगा समझने का प्रियास किजिएगा अब चलते हैं अगला प्रसन चाहाँ नमबर सबसे पहले प्रसनक को अच्छा से समझ लेना है अमर और part 1 और part 2 नहीं दखे होंगे तो जरूर देख लिजेगा मैं part 1 और part 2 में इसका trick को भी बताया हूँ और concept को भी बताया हूँ इसमें भी अगर आप चाहेंगे तो बीना column को भी use कि answer बता सकते हैं मैंने option को check करने का तरीका बताया था तो option क्या है वर्तमान का है और एक अनुपात दिया हुआ है जो की वर्तमान का है दो अनुपात तीन कब का है वर्तमान का है और option भी वर्तमान का है तो अनुपात से check करके देख लेना है किसका पुछा है अमर की वर्तमान आयू तो अमर का अनुपात में कौन सा है तो सबसे पहले अमर का है अमर का अनुपात में कितना है दो तो option को 2 से divide करके देखना है कि कौन कौन divide हो रहा है तो देखिए क में 6 है 2 से divide होगा 9 divide नहीं होगा 13 divide नहीं होगा 15 divide नहीं होगा यानि कि 4 option में चार option में मात्र और मात्र एक option डिभाइड हुआ तो इसका answer मिल गया यानि कि का option सही है तो इस तरीके से आपको समझना है देखे कितना बड़ा question है लेकिन अपने mind में calculate हुआ column और copy यूज करने का जरूत नहीं पड़ा एक बार सिखना होगा समझना होगा अब चलते हैं अगल अब यहां पर क्या है सबसे पहले प्रस्न को अच्छा से समझ लेना है चो साल पहले कमल तथा सुरेश की आयू का अनुपात चो अनुपात पांच था चार साल बाद अनुपात ग्यारा अनुपात दस हो जाता है तो सुरेश की वर्तमान आयू क्या है अब समझने का प्रया option तो वर्तमान का है, लेकिन जो सबसे पहले अनुपात दिया हुआ है, वो कब का है, 6 साल पहले का है, समझने का परियास कीजिएगा, एक बर मैं लिख लेता हूँ, आप इसको भी चाहेंगे, तो बिना कलम को पी यूज किये बना सकते हैं, तो देखे, 6 साल पहले, कमल तथा सुरेश की आयू का अनुपात कितना है, 6 अनुपात 5 है, और option वर्तमान का है, तो option को 6 साल पहले में ले जाना है, तो पहले में ले जाने के लिए माइनस करते हैं, समझने का परियास किजिएगा, मान लेता है कि अभी मेरा 30 साल है, तो 5 साल पहले, 5 साल पहले, मेरा उम्र कितना था, यानि कि 25 साल, यानि कि 5 घटाना पड़ा, अगर बाद में ले जाना है, तो जोड़ना पड़ेगा, अभी मेरा उम्र 30 साल है, तो 5 साल बाद कितना हो जागा, 35 साल, यानि कि 5 जोड़ना पड़ेगा, तो ये आपको अच्छा से बजने का प्रयास किजिएगा अगर आप अपने माइंड में कल्कुलेट करेंगे तो देखिए पहला नमबर ओप्शन में सबसे पहले आपको ध्यान देना है किसका निकालना है तो सुरेश की वर्तमान आयू किया है सुरेश का निकालना है तो सुरेश का अनुपात में कितना है कमल तथा सूरेश यानि कि सूरेश का 5 है तो 20 में 6 घटाएंगे तो कितना आएगा 20 में 6 घटाएंगे तो कितना आएगा 14 5 से नहीं कटेगा ठारा में अगर 6 घटाएंगे तो 12 आएगा 5 से यानि कि 16 गटाएंगे तो 10 आएगा 5 से कटेगा 24 में 6 गटाएंगे तो 18 आएगा 5 से नहीं कटेगा यानि कि कौन ओला कट रहा है गा option यानि कि 16 में 6 गटाएंगे तो 10 आएगा और 10 5 से डिभाइड हो गया तो चार option में मात्र और मातर एक option डिभाइड हुआ तो answer मिल गया एक बार मैं लिख के बता देता हूं क ख ग ग समझने का प्रयास किजिएगा इसमें कितना है 20 है और इसमें 18 है और इसमें 16 है और इसमें 24 है अब इसको बदलना है क्या 6 साल पहले में तो 6 घटा ये तो 14 हो जाएगा और इसमें 6 घटा खता हूं कंबल बटे सूर्ज कितना है चो बटे 5 तो roast का निकलना है तो पांस ये 9 होगा ये होगा ये नहीं होगा ये नहीं होगा तो चार ऑप्शन में मात्र और मात्र एक option डिभाइड निधा तो गवव औप्शन सही है तो बिल्कुल असान है और मैं एही कह ओंगा अगर आप concept को समझना čाहते हैं और tree को समझना चाहते हैं अगर part one और part two नहीं देख्योंगे तो जरूर देखिएगा अब चलते हैं अगला परशनद सब से पहले परशनद को अच्छा से समझना वर्ष है, बीस वर्ष पहले उनकी आयू का अनुपात, चार अनुपात तिन था, तो ए की वर्तमान आयू क्या होगी, समझने का प्रयास किजिएगा, कॉंसेप्ट को समझिए, असान है, कॉंसेप्ट समझने के बाद बहुत सी असान तरीके से बन जाएगा, ए और बी की वर् प्रयास किजिएगा तो वर्तमान में योग कितना है A और B का 110 है तो 20 वर्स पहले में क्या करते हैं घटाते हैं तो A का भी 20 घटाएंगे और B का भी 20 घटाएंगे यानि कि 40 घटाना पड़ेगा तो 110 में आपको 40 घटा देना है तो 20 वर्स पहले का योग मालूम हो जाएगा त समझने का प्रयास किजिएगा अब यहां पर A और B का योग मालूम है और अनुपात मालूम है कब का 20 वर्ष पहले का तो A जो निकलेगा वो 20 वर्ष पहले का निकलेगा तो किसका निकलना है A की वर्तमान आयू क्या होगी A का निकलना है तो A का निकलने के लिए क्या करेंगे टोटल योग कितना है? 70 है, अनुपात में जो भी संखिया उसको जोड़ना है, तो 4-3-7 हो जाएगा और किसका निकलना है? एका, तो ए वाला अनुपात में एका कौन सा है? 4 है, तो 4 से गुना कर दिजिए एका उम्रा निकल जाएगा, 20 साल पहले का तो देखिये, 10-7-7, और इसको गुना करेंगे तो 10-4-4, यानि कि 20 साल पहले, एका उम्रा कितना है? 40 होज 20 साल पहले, तो अभी कितना है? वर्तमान में कितना है? तो फिर से इसमे 20 जोड़ना पड़ेगा, तो वर्तमान में बदल जाएगा, अगर पहले से कहाँ पर है, घव ओप्शन सही है तो एक बर आपको समझना होगा क्या समझ में नहीं आ रहा है? कमेंट में लिखेगा अगर आप कमेंट में नहीं लिखेंगे तो आपकी कमजोरी है, मैं तो समझा रहा हूँ अब समझाने के लिए त्यार हूँ लेकिन आपको कमेंट में लिखना होगा कितना समझे, कितना नहीं समझे अगला प्रस्ण अगला प्रस्ण नौ नमबर दस साल पहले B की उम्र, C की उम्र की दस गुनी थी यदि उनके वर्तमान उम्र का अनुपात, चार अनुपात एक है तो B की वर्तमान उम्र है समझने का परियास किजिएगा बहुती असान है तो मैं एही कहूंगा बहुत तरह का कोश्चन आएगा लेकिन कैसे सॉल्व होगा जब आप को अच्छा से समझे रहेंगे तब आपका दिमाग काम करेगा कि इस तरह का परश्चन है तो किस तरीके से सॉल्व करेंगे सबसे पहले आपको क्या करना है दस साल पहले तो मान लेते हैं कि दस साल पहले इसमें क्या वोड़ है दस साल पहले B की उम्रा C की उम्रा की दस गुनी थी तो मान लेते हैं कि C का X था 10 सल पहले C का उम्र कितना था X था तो B का कितना था 10 सल पहले यानि की C से 10 गुना यानि की 10 X अब ये कब का है 10 सल पहले का अब समझने का परियास किजेगा यदि उनके वर्तमान उम्र का अनुपात यहाँ पर वर्तमान का अनुपात दिया हुआ है चार अनुपात एक, समझने का परियास किजिएगा, यह 10 सल पहले का है, तो इसको सबसे पहले अनुपात में बदलेंगे, किसका किसका, B और C का, तो B वाला को उपर में रखेंगे, और C को नीचे रखेंगे, B और C का यह अनुपात है, कब का है, तो 10 सल पहले का, अब इसमे अगर हम 10 जोड देंगे दोनों में तो ये वर्तमान में बदल जाएगा यानि कि ये जो अनुपात आ रहा है वर्तमान का अनुपात आ रहा है और वर्तमान का अनुपात दिया हुआ है कितना है 4 अनुपात 1 तो 4 बटे 1 लिख लिए यानि कि इसी के बराबर होगा बिल्कुल समझ में आ गया होगा अब गुना कर लेते हैं देखिए तो सबसे पहले इसको गुना करेंगे तो क्या हो जाएगा यानि कि ये 10x हो जाएगा और इहां पर 10 हो जाएगा और ये 4x हो जाएगा और ये 10 जो के 40 हो जाएगा देखिए इसको इधर में लाएंगे तो माइनस होगा तो 6X बचेगा और इसको उधर ले जाएंगे तो माइनस होगा 30 बचेगा और 635 आ गया है यानि कि X का value कितना आया है 5 आया है तो आप से क्या पुछा है B की वर्तमान उम्र अब इहां पर आपको समझना है कि B का वर्तमान उम्र क्या है ये तो कब का है ये तो 10 सल पहले का है लेकिन वर्तमान का कौन सा है ये है क्योंकि इसमें 10 जोड़ा हुआ है 10 जोड़ेंगे तो वर्तमान में बदल जागा यानि कि ये वर्तमान का है तो B का कितना है B का ये वाला है यानि कि उपर वाला तो यहां पर X रख देंगे कहने का मतलब है कि 10 X प्लस 10 है तो यहां पर 5 रखेंगे तो 10 पचे 50 और प्लस 10 यानि कि 60 तो देख लिजे, B का वर्तमान, उम्र कितना है, 60 वर्स है, गा ओफशन सही है, अच्छा से मेहनत करना है, प्रैक्टिस करना है, जितना ज्यादा प्रैक्टिस करेंगे, उतना ही आपका कॉंसेप्ट अच्छा होगा, और मैं एही कहूंगा, अगर सिखना चाहते हैं, समझना चाहते हैं, तो वीडियो को continue देखे, और बताईए कि आपको क्या समझ में नहीं आया, और कौन सा चेप्टर पढ़ना चाहते हैं, ये भी आपको बताना है, और इस वीडियो के बाद, इस वीडियो के बाद मैं स्टार्ट करूंगा, ट्रीगोनोमेट्री, कुछ लोगों न एही कहूंगा कि कमेट में बताना है कि आगला जो अस्टार्ट करना है, कौन सा चेप्टर अस्टार्ट करना है, तो अब चलते हैं अगला प्रशनम, दस नमबर, समीर तथा आनंद की वर्तमान आयू का अनुपात, पांच अनुपात चार है, तीन वर्स बाद इनकी आयू क अनुपात, ग्यारा अनुपात, नौ होगा, आनंद की वर्तमान आयू कितनी है, बहुत ही असान है, और इस तरह का प्रशनम है, पार्ट वन में और पार्ट तु में अच्छा से समझाया हूँ, एक बार देख लिजिए, मैं हैं सोटकट में बताऊंगा, मैं बोलता हूँ कि आप बहुत ही असान तरीके से, कभी-कभी बोलता हूँ कि बिना कलम कोपी, यूज किये भी एंसर बता सकते हैं, मैं इसको अच्छा से बताया हूँ, पार्ट वन और पार्ट तु में, अब मैं इसको बताऊंगा, कि आप बिना कलम कोपी, यूज किये कैसे सॉल्फ समझने का परियास किजिएगा तो चेक करना है option को समझने का परियास किजिएगा समीर तथा आनंद की वर्तमान आयू का अनुपात यानि की वर्तमान का एक अनुपात दिया हुआ है और आनंद की वर्तमान आयू कितनी है तो option वर्तमान का ही रहता है हमेशा यानि की आयू जो कि वर्तमान का है, तो उससे option को check करेंगे, किसका ग्याद करना है, आनंद का, तो यहाँ पर देखना है कि अनुपात में आनंद का कितना है, समीर तथा आनंद का अनुपात है, तो पहले वाला समीर का होगा, और लास्ट वाला आनंद का होगा, तो आनंद का कितना है, चार है तो चार से option को divide करके देख लेना है तो चार से क भी divide होगा ख नहीं होगा ग डिवाइड होगा और ग भी डिवाइड होगा तो यहां पर answer नहीं मिला अब दूसरा जो दूसरा जो अनुपात है वो कब का है तीन वर्स बाद का तीन वर्स बाद तो जोड़ना पड़ेगा तो चोबिस में अगर तीन जोड़ेंगे तो 27 होगा नो से 29 27 कट गया अब बाकी नहीं कटेगा अगर एक ठो कट गया कहने का मतलब है कि दूसरा अनुपात से हम चेक कर रहे हैं अगर पहला नंबर ही कट गया तो बाकी नहीं कटेगा देख लिजे 27 में अगर 27 में तीन जोड़ेंगे तो 30 होगा नो से कटेगा नहीं 28 में अगर 3 जोड़ेंगे तो कितना हो जागा 31 9 से कटेगा नहीं कटेगा घ़ा में देखिए 40 है 3 जोड़ेंगे 43 9 से कटेगा नहीं कटेगा तो का ओफशन एकदम करेक्ट मिल गया है तो का option सही हो गया है तो यानि कि इसमें क्या बोला था आनंद की वर्तमान आयू कितनी है बहुत ही असान है यानि कि 24 का option सही है यानि कि 24 हो आज तो इस तरीके से आपको solve करना है अगर नहीं समझ में आया यहां पर तो आपको part 1 और part 2 जरूर देखना है मैं कहता हूँ बार-बार कि आप बहुत ही असान तरीके से solve कर सकते हैं विना कलम को भी यूज किये भी solve कर सकते हैं आप कर सकते हैं मैंने solve करके बताया और अगर आप अच्छा से सिखना चाहते हैं तो part 1 और part 2 को देखिए अब चलते हैं अगला प्रस्ण अब अगला प्रस्ण नहीं है लास्ट था तो आज के लिए इतना ही अगर आज मैं 10 प्रस्ण को solve करके बताया इस 10 प्रस्ण में किसी भी प्रस्ण में आपको किसी भी तरह से अगर confusion है doubt है तो बे हिचक कोई संदेह नहीं करना है बे हिचक कमेंट में लिख डालना है कि कौन सा प्रस्ण को समझने में आपको problem हुआ मैं फिर से समझाने का परियास करूँगा आज के लिए इतना ही जैहिंद वंदे मातरम